हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चानल आज हम ग्लास नेक बनेंगे उसकी कटिंग और स्टीचिंग दोनों साथ में देखेंगे ति हमने ब्याक पार्ट पहले से स्टीच करके रखा इस तरह से लाइनिंग और जो हमारा में फैबरिक है इन्हें हमने जोइन करके रखा है तो यहाँ पे और हम आसंफाध्यान पेपर लेएंगे ईक WH yamne drama लिए जो भी आपकी नेक की लियें तो उससे एक तेडी इंच इसकी लिंग已經 त्यंगे तो यहाँ पे हमने स्टीचवlar ह mains लींगे और इसकी चाम़्णाई हमने चार इंच ओ तै यहाँ पर हम इसे हमने डबल फो और यहां से हम लेंगे नेक की लेंट 11 इंच तो उसमें हम आदा इंच में लेंगे शिलाई के लिए 11.5 इंच का हम बॉक्स बनाएंगे इस तरह से अब ग्लस नेक बनाना है तो हम यहां से आदा इंच अंदर के और लेना है और इसे हम यह जो लाईने यहां से यहां तक इसे जोइन कर देंगे इस तरह से हमने आदा इंच अंदर के और लिया है अब हम थोड़ा सा आदा इंच बाहर के और लेते हुए इसे कट कर लेंगे इस तरह से ह कि अइस बस्ट आदाँ यहां ऊदा बाहर के अंदर के अंदर के यहां से तरह यहां कर देधीशने अंदर कुण्स कि इस तरह से अब हम इसके साइज का एक फ्याब्रिक लेंगे और उस पर यह जो श्टिकी वाला भागया ऐरन से चिपकाएंगे करने के बाद सैट से हमरे जो एक्सटा फ्याब्रिक था उसे यहां से सिलाएं लगाने बाद जो एक्सटा था उसे कट कर लिया है अब इससे हम ब्लॉस लेंगे और इसे हमने सेंटर से इसे कट किया है इसके उपर हम रखेंगे इस तरह से इस तरह से हम परबर रखने के बार इसे पीन अप कर लेंगे और यहां से हम इसको सिलय लगाएंगे स्क्वेर में हम इसे सिलय लगाएंगे बाद में अंदर के और फोल करेंगे इस तरह से हम इसके सैट से सिलय लगा दी अब जो एक्ष्टर फैबरी के अंदर का उसे हम कट कर लेंगे इस तरह से कट करने बाद यह दोनों कार्णों के हम थोड़ा कट लगाएंगे जहां अमारी सिलय हम हां तक हम थोड़ा कट लगाएंगे ध्यान रहें सिलय ना कटे अब यह कट लागाने बाद यह जो हमने पट्टी पने इसे हम अंदर के और फोल करके इस तरह से हम अंदर इसे फोल करेंगे और इसको पर से फिनिशिंग के एक सिलय लगाएंगे हमने पाईपिंग जो हमने की ती उसको अंदर हमने फोल करके यहां पर अपैस हमने यहां सहाथ नसे कि दबल इस से तरह सहाद है ब मुस्तर से दंपने लले के हम इंब वोती वाली लेसली हमने इसके लिए हमने यहां पर फूट चेंज किया है तो सिंगल फूट ही यहां पर लगाया हमने आप इसे हम इस तरह से लेंगे और इसको पर से सिलाई लगाएंगे लगाएंगे लोती!! इस तरह समसे लए लागाते जाएंगे तो पूरे ने कौम इस तरह पट्टी जाइन करेंगे अब हम कार्नर पे सुई को नीचे रखते हुए इस तरह से हम घुमा के लेंगे पुमा करेंगे तरह समझागे के ले शीचे के ले पी अब इस कॉर्णर पी भी हम स्वीनी चलेंगे इसे भूमा किलेंगे अब एक्ष्टाले से उसे हम कट कर लेंगे अब इस तरह से सिलाय लागाने बाद इसको पस हम दूसरे साइड से यहां से पॉटर इंच में एक डबल सिलाय लागाएंगे इस तरह से हमारा ग्लास नेक तयार है अगर आपको यह मेरा वीडियो पसना है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए प्लिस सब्सक्राब मैं चानल थेंक्वी फर वाचिंग मैं वीडियो